सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कुछ इस टाइप का विंडो शैडो कॉन्सेप्ट photo editing. तो अगर आपको भी कुछ इस तरह का photo editing सीखना है तो ये वाले वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखते रहना। और वीडियो जो है मैं काफी दिनों के बाद बना रहा हूँ, रीजन जो है मैंने कम्युनिटी पोस्ट में बता दिया था, लेकिन अब से जो है अब रेगुलर वीडियोस आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे picsart एप्लीकेशन में ये वाले बैकग्राउंड को ओपन कर लेना है, जिसका जो लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये वाला बैकग्राउंड वही वॉल का है जो मैंने यहाँ पे क्लिक किया था अपने फोटो को, लेकिन अगर आपके पास इस तरह का प्लेन वॉल नहीं है तो ये वाला बैकग्राउंड आप यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको जाना है टूल्स पे, फिर जाना है रिसाइज पे, और ये वाला जो अमाउंट है इस पर क्लिक करके यहाँ पे इसे कट कर देना। और अमाउंट जो है आपको यहाँ पे थ्री थाउजेंड अप्लाई करके यहाँ पे रिसाइज पे क्लिक कर देना है। तो आपके यहाँ पे जो बैकग्राउंड के पिक्सल से इंक्रीज हो जाएंगे। नेक्स्ट आपको यहाँ पे जाना है ऐड फोटो पे, और ऐड फोटो पे आने के बाद आपको अपने फोटो को यहाँ पे ऐड कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे अपने फोटो को ऐड कर लिया था जो मैंने यहाँ पे वॉल पे क्लिक किया था। अगर आपको अपने फोटो के बैकग्राउंड को एरेज करना है तो इसके लिए सिंपल आप यहाँ पे जो कटआउट वाला ऑप्शन है इसे यूज़ कर सकते हो, या फिर आपको यहाँ पे एक और ऑप्शन मिल जाएगा रिमूव बीजी का, तो इसके ऊपर क्लिक कर देना और यहाँ पे रिमूव बैकग्राउंड पे क्लिक करना। और इसे अप्लाई करने से पहले आपको यहाँ पे अपना जो नेट है इसे ऑन कर लेना है और वापस से इस पर क्लिक कर लेता हूँ। तो देख सकते हो हमारे यहाँ पे जो बैकग्राउंड है एक ही क्लिक में रिमूव हो चुका है। और अगर यहाँ पे थोड़ा सा पार्ट रह भी जाता है तो सिंपल आपको यहाँ पे एरेज वाला ऑप्शन पे जाना है और रिस्टोर वाला ऑप्शन पे क्लिक करके आपके यहाँ पे हार्डनेस को इंक्रीज कर लेना है। साइज अपने हिसाब से रख सकते हो। जैसे कि यहाँ पे एक्स्ट्रा पार्ट एरेज हो गया था तो इसे मैं यहाँ पे अप्लाई कर लेता हूँ और यहाँ पे हेयर्स वाले पार्ट पे भी अप्लाई कर लेता हूँ। आप भी कुछ इस तरह से कर लेना। और यहाँ पे अगर एक्स्ट्रा बैकग्राउंड आ जाता है तो इसे भी आप यहाँ पे एरेज वाले ऑप्शन पे जाके एरेज भी कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे इसे कंप्लीट कर लिया है, यहाँ से मैं कर लेता हूँ डन। और अगर आपके पास इस तरह का ऑप्शन नहीं आता है तो सिंपल आपको यहाँ पे जो कटआउट वाला ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पे जो पर्सन वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना, तो ऑटोमेटिक यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। लेकिन मैं इसे अप्लाई नहीं करूँगा, यहाँ से कट कर लेता हूँ। और अभी हमारे फोटो में हमें देना है शेडो इफेक्ट, तो इसके लिए हम यहाँ पे शेडो वाला ऑप्शन पे जाएंगे और इसका यहाँ पे जो अमाउंट है मैं रख लेता हूँ कुछ इतना, ब्लर का रख लेता हूँ थर्टी वन। और पोजीशन वाला ऑप्शन पे जाके अपने हिसाब से आप यहाँ पे पोजीशन को सेट कर सकते हो जिस तरह आपको शेडो चाहिए। और पोजीशन सेट करने के बाद आपको यहाँ पे एडजस्ट वाला ऑप्शन पे जाके यहाँ पे एडजस्ट कर लेना है। तो ओपेसिटी में यहाँ पे रख लेता हूँ फिफ्टीन पे, ब्लर को 44 रख लेता हूँ और यहाँ से कर लेता हूँ डन। तो देख सकते हो हमारे यहाँ पे जो शेडो है बिल्कुल रियल लग रहा है। नेक्स्ट हम यहाँ पे जाएंगे स्टिकर वाला ऑप्शन पे और यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक करके विंडो शैडो सर्च कर लेना है। तो आपके सामने यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन आ जाएंगे, मतलब इमेजेस। तो यहाँ पे आपको अपने मर्जी से एक शेडो को अप्लाई कर लेना है, जैसे कि ये वाला अच्छा लग रहा है तो मैं इसे क्लिक कर लेता हूँ। और इसे लाने के बाद आपको यहाँ पे ब्लेंड पे जाके इसे कर देना है मल्टीप्लाई और जूम करके आपको कुछ इस तरह से यहाँ पे एडजस्ट कर लेना है। और ध्यान रखना कि आपके यहाँ पे जो शेडो है या इसके ऊपर अप्लाई ना हो। और एडजस्ट करने के बाद इसके यहाँ पे जो ओपेसिटी है मैं यहाँ पे सिक्सटी फाइव या फिर सेवेंटी परसेंट के बीच में रख लेता हूँ। तो देख सकते हो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है, यहाँ से कर लेता हूँ डन। नेक्स्ट हम यहाँ पे फिर से ऐड फोटो पे जाएंगे और इस बार हमें यहाँ पे पार्टिकल्स के पीएनजी को ऐड कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे इसे ऐड कर लिया है। इसके बाद आपको यहाँ पे ब्लेंड वाला ऑप्शन पे जाके इसे कर देना है स्क्रीन और इस वाले पार्ट पे कुछ इस तरह से एडजस्ट कर लेना। और इसके यहाँ पे जो ओपेसिटी वाला ऑप्शन है इस पे जाके आपको ओपेसिटी फिफ्टी परसेंट के आसपास रख लेना है। फिर आपको एरेज वाला ऑप्शन पे जाके जो भी आपके बॉडी पे आ रहा है उसे एरेज कर लेना और ये वाला आइकॉन पे क्लिक करके डुप्लीकेट पे क्लिक कर देना, तो एक और लेयर आ जाएगा। इसे जो अपने फोटो के राइट कॉर्नर में एडजस्ट कर लेना और यहाँ से कर लेता हूँ डन। तो picsart एप्लीकेशन में हमारा सारा काम कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद आपको वाला आइकॉन पे क्लिक करके अपने फोटो गैलरी में सेव कर लेना है। और अभी इस फोटो को कुछ इस तरह का टोन देने के लिए हमें इस फोटो को लेके जाना है लाइटरूम एप्लीकेशन में।
तो मैंने यहाँ पे लाइटरूम एप्लीकेशन में अपने फोटो को ओपन कर लिया है और लाइटरूम एप्लीकेशन आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको ये वाला आइकॉन पे क्लिक करना है और यहाँ पे फोटो के कॉन्ट्रास्ट को डिक्रीज कर लेना थर्टी परसेंट के आसपास और हाईलाइट्स को भी थर्टी परसेंट के आसपास डिक्रीज करके शेडो को इंक्रीज कर लेना और ब्लैक्स को मैं थोड़ा सा डिक्रीज करता हूँ और वाइट्स को थोड़ा सा इंक्रीज कर लेता हूँ। ये हो जाने के बाद एक्सपोजर रख लेता हूँ जीरो पॉइंट ट्वेंटी पे। तो देख सकते हो कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट हम यहाँ पे इसके नीचे वाले टूल पे जाके फोटो के वाइब्रेंस को फिफ्टीन परसेंट के आसपास इंक्रीज कर लेते हैं और टिंट को यहाँ पे मैं रखता हूँ थोड़ा सा प्लस के साइड थ्री रख लेता हूँ और सैचुरेशन रख लेता हूँ माइनस सिक्स और टेम्परेचर को भी यहाँ पे थ्री रख लेता हूँ। नेक्स्ट हम यहाँ पे जाएंगे मिक्स टूल पे और यहाँ पे जो ब्लू का सैचुरेशन है बिल्कुल डिक्रीज कर देंगे क्योंकि ब्लू टोन हमें नहीं चाहिए और सीएन को भी डिक्रीज कर देंगे और ग्रीन का आपको यहाँ पे ह्यू और सैचुरेशन को डिक्रीज कर देना है और येलो का भी थोड़ा सा डिक्रीज कर लेना, 93 रख लेता हूँ और लुमिन्स को आपको इंक्रीज कर लेना है। सैचुरेशन में यहाँ पे थोड़ा सा इंक्रीज कर लेता हूँ और ह्यू को यहाँ पे थोड़ा सा और डिक्रीज कर लेता हूँ क्योंकि ऑरेंज टोन काफी ज्यादा लग रहा है। नेक्स्ट हम यहाँ पे रेड टोन पे जाके रेड का लुमियंस इंक्रीज कर लेंगे और ऑरेंज पे आने के बाद आपको यहाँ पे सैचुरेशन लुमियंस इंक्रीज कर लेना है ऑरेंज का और ह्यू को भी थोड़ा सा इंक्रीज कर लेता हूँ और यहाँ से कर लेता हूँ डन। नेक्स्ट इसके नीचे वाले टूल पे जाके फोटो की क्लैरिटी को इंक्रीज कर लेना और विग्नेट को थोड़ा सा डिक्रीज करके यहाँ पे फेदर्स को भी इंक्रीज कर लेना। नेक्स्ट आपको इसके नीचे वाले टूल पे जाके फोटो के शार्पनेस को इंक्रीज कर लेना है। तो आपके यहाँ पे जो फोटो है रिटच हो चुका है। ये देख सकते हो बिफोर वाला पिक जो कि था picsart एप्लीकेशन में और लाइटरूम एप्लीकेशन में रिटच करने का देख सकते हो हमारा फोटो कितना कमाल का लग रहा है। सो I guess आपको ये वीडियो पसंद आएगा। तो ऐसे और अगर आपको फ्यूचर में वीडियो देखना है तो चैनल को जैसे सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को लाइक और एक अच्छा से कमेंट करना बिल्कुल ही मत भूलना। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, लिंक इन the description. तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो पे।